टा स्लाम येक्ट मूला अज हम फिजिक बंट जिरो वान परोन की जरी मीर्ट अपरे करें गे और हम जोतना नंबर तू कारने मैटिउनु जो कॉन्स करेंगे इसमारी साथ करेंगी इसमारा अब फिरलो फॉआखाई specialty जो का अटिक्स है ॢेया अटिक्स कम जोनों सबसे पहले पेक्पारइब किया है आट से सबसे पहला है और यूनल आट मेरे का पास है और अश्योड होगा कंदरर हो गया तो फ्यात मेरे deciding प्रश्रीन वेटानी बटती है ठीक है तो हमारे पार पार डिपलेटमेंट आई ये वेक्टर कॉनिटी तो फ्रेक्ट ऑप्षिन इस दे दिया इसी तरह वेलोस्टी के उनुट होता है मिटर पर सेकिंट सेड लांग का मीटर होता है तो यह चोट चोट आपको याद उने में जब मुफ कर रही होगी तो हम बोडी की मोशन की आपको इस दो इस प्लेटमेंट मोशन ठीक है तो आगे जो हमने बतानी है के सिंपलेस टाइप उप मॉशन हैं अलों लांग ए अस्टेट लायंग देखो हमारे पास जो प्लेंट मोशन होती है इसकी दो थैपस होती है linear motion and second one is curvilinear motion और rectilinear motion बहुत ही है जब कोई object is straight line में move कर रहते है ठीक है तो हमारे पाद जो question है dash is the simplest type of motion and is along a straight line path जैसे में भी बता है कि जब object straight line में move करेगा तो it will be rectilinear motion so correct option is B so next हमारे पाद है dash is the motion along a curve path आप देखो दो two types में ने बता है एक थी plane motion की एक टाइब one type सी rectilinear motion जब body straight line move कर रही होगी अब हमारे पाद जो ने बहुत है second जो में ने बता है कर्वी linear motion कर्वी linear motion में क्योंसी जब body curve path के around जो move कर रही होगी है so the dash is the motion of a curve path is curvilinear motion ठीक है so dash next हमारे पास है a train cover 60 miles between 2 p.m. and 4 p.m. how fast it is going at 3 p.m. so train help me 30 mile distance to your cover here 2 p.m. से 4 p.m. तक हमने बताना है उसकी speed at 3 p.m. इसको आपने इसको solve करने के लिए आपने जोना वो time जो है ना वो distance over time करेंगे तो speed का formula आज़ेगा speed का formula का अज़ेगा speed का distance over time distance आपको 60 और time करने के लिए करने के लिए करना है 4 p.m. minus 2 p.m. it will be 2 so 60 divided by 2 कर रहो तो it will be 30 so जो option होगा आपके पाल right of unit will be B ठीक है अब next हमने देखना है कि जो identify the unit vector in the form देखो इसमें मेरे पर vector square quantity से लिए उसके related ना यह mc को इसमें add कर देखा जो unit vector होता है उसका formula होता है vector divided by vector की magnitude ठीक है vector और its magnitude तो हमारे पास जैसे यह vector i plus j 1 plus 1 2 है इसके magnitude हो नहीं है यह आया और यह भी नहीं है आप देखो यह d option है क्योंकि d option में हमारे पास 1 plus 1 कितना हो जाएगा 2 और इसका square root लो चुगा whether it is 2 नहीं चाहिए तो यह vector vector magnitude d is option is right option next हमारे पास है if the particle has negative velocity and negative acceleration speed क्या होगी देखो एक चीज़ आपने बस या रख नहीं है अगर particle की velocity और acceleration दोनों negative हो या दोनों positive हो तो speed जो होगी objective वो increase करेगी या अगर velocity और acceleration के sign opposite हो तो speed क्या होगी, decrease क्या होगी, इस case में हमारे पास है, इस particle पॉस्टिव विलॉस्टी और एक्सलेशन के दोनों sign के है, negative है, same है, तो speed क्या होजाएगी, increase होजाएगी, so right option is 1, so next हमारे पास है, इस particle has positive velocity and negative acceleration, देखो यहां आप देखो, पार्टिकल के पास positive velocity और negative acceleration, मतलब velocity acceleration के sign के opposite है, so इसका मजब क्या है, speed क्या करेगी, decrease करेगी, so right option is Z, decrease, अब हमारे पास से, a ball is drop from some height towards the ground, which one of the falls represents the correct option of the ball, so एक ball है, आपने जोन इसको height से drop किया है, तो आपने बताना है कि वो का pattern जा फोलो कर लगी जा वो जमीन की तरफ करेगी, so यह देखे हमारे पास जो फर्स्ट आप्शन जो होना हमारे पास है, इस नमारे पास है, पार्टिकल एक्जिक्टूर्ट यूनिकोर्मोर्मोर्मोर्शन इन एक्स वाइप्लेन, पार्टिकल मैं जोरीडेन, इस शडिखान ज्य बेर देखे जनिया है, इस ने बताना है इसले Q यह उनिक्लो कर लोगक्वासटी्न आपका है, जैसे Q लोग हो खिश कंछ हो होती है, आप उस पर रॉटेट करना है, यह छिक्ट शी करना हो जिद्ध आ जिए यह आर तो है, ऩ the correct option एक पार्टिकल जोनले उनी इन फॉर्म ऑसने है कि एकजिग्ट कर रहे हम दो अने क्रचक्छ ने क्या हो गाई जब बार्टिकल जोनले फॉर्म जे पारटिकल प्रटिकल में फॉर्म मुख करता है तो डावल और शिर पार्टिकल अन वर थे लोस्तिक ज़ोसितर देश्ट of acceleration of constant velocity and speed general constant नहीं हो सकता है ठीक है acceleration of speed जब भी constant नहीं हो सकता है क्योंकि हम change in speed change होगी तो velocity होजेगी वह है नहीं है तो इसलिए velocity acceleration constant भी नहीं हो सकता है तो diet option is the deal अब next हमने बताना है कि अब base ball is throw straight upward what is the ball accelerated at its height point so highest point जब भी कुछ आपकी चीज़ को फैंक भाल वर है तो वो speed जो velocity height point जाके वो sometime की कुछ बोल श्टेकर जो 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 गेन ओपन दिरक्शन जो के initial speed u from the ground then the time taken by the object to return back to the ground is so इसका जो time होगा इसके लिए जोने kinematics की की कुछ फिर्स्ट यूज़ होगी और थर्डी कुछ उज़ होगी ठीक है उसको जब total time आप नकालेंगे तो वो हमारे पास होगा is the option ठीक है 2 u over g so we the case speed only slow again next when a moving particle return to its initial point so so next time if a body start from a point and return back to the same point then its a point अब से सबसीर के आगे तो अगे मैंस भी खुझाट्ट बीक white खिँर में और तुझानली आथके सक्वड़ा झीडिक्त और आखि। to umbrella toward north in five hour the velocity of the car from this journey is to the question to what the north you know so is that you are not in the corner had distance so yeah so to the time the kind of distance coach and up name speed find can you have new distance go time for the white car then so 200 divided by 5 it will be 40 toward the north then so answer will be to over the north which is C right option a body can't have a constant speed and varying velocity acceleration and constant speed constant velocity and varying speed constant velocity or varying speed so it will be C so next so a ball is dropped from the top of the tower and another ball is thrown horizontally at the same time then so I'm gonna get a ride off major balls in a tower say I've been released key or do we have a ball just ride the case that you have to go over and release car be a top mission time after the energy car don't know board you know same time to hit the ring a first ball call it correct ground for a second carry key yeah how many better so I'm a general तो अगर वह और इसमें जननो वह इनिशल स्पीट करना अडिया नहीं है तो अगर हम एयर्टिक्शन को एग्नोर कर जें कि जिस्ट्रियो इसकरिमेंट को थोड़ा सब मांने को रिकोल करें एक body जिसकी velocity तो 0 है, तो इसका acceleration 0 होना दुरूरी नहीं है और second a body having 0 velocity will necessary have 0 acceleration, so first option जारे हिर साहे रहुँआ है, we told the following is not a characteristics of displacement I am not a displacement, how many displacement हमें है? displacement हमें हमें पता है, displacement हमें हैं और हमें पता है, the shortest distance between two points, or it can be represented, geometrically, graphically and represented ऐखर सकते हैं और ये भटर दीट स्वरिप्स्टिया हाँ हरन्ला। इस फिर्टी सब्सक्राइब कश्छेक्षां, मार्च भी दॉर। यॉर्ड दॉर्ट आई वह चूर्टी। navigating पोर इस The First option is C, Aॐ। hoped for आई यॉर। झाल झाल